हेलो मित्रों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अपने घर में सब कुशल होंगे। हम लोग भी बहुत बढ़िया हैं। स्वागत है आपका आज के vlog में। तो लास्ट vlog में आप लोगों ने देखा था कि मैं आई थी जूडियो ये देखने के लिए कि जो सेल लगी है वो सच में हमारे बजट में है या नहीं है। तो चलिए मैं आप लोगों को लेके चलती हूँ जिसका बहुत ज़्यादा हल्ला हो रहा है, ज़ूडियो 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 सेल। मतलब आजकल ना हर ब्रांड में ना सेल ही लगी है। वेस्ट साइड में भी सेल लगी है, वहाँ मैं गई नहीं हूँ, वहाँ भी ज़रूर जाऊँगी एक बार। तो यहाँ पर मैंने दो पैंट्स देखी थी जिसमें से मुझे महरून वाली पैंट जो है ना बहुत पसंद आई थी, मैंने ट्राई करने के लिए रख लिया। और यहाँ पर ना बहुत सारे ना हुडी भी थे, मतलब कि यहाँ पर ना सर्दियों के कपड़े भी थे। और मैंने एक पिंक कलर की जीन्स की पैंट ली थी जो बहुत ज़्यादा ट्रेंड में आजकल चल रही है, बेबी पिंक कलर की। तो मुझे ना ये भी ट्राई करनी ही करनी थी। उसके बाद ना मैं यहाँ पर सिंगल पीस ड्रेसेस देख रही थी जिसमें लिखा था सिक्स नाइन नाइन का है। तो ये कैसा ऑफ़र है सिक्स नाइन नाइन का? मतलब मैंने तो सुना था दो सौ या तीन सौ में मिल जाएगा, ये था फोर नाइन नाइन का, बट ये शॉर्ट था, लॉन्ग ड्रेस नहीं था। शॉर्ट ड्रेस थे फोर नाइन नाइन में, बट जो है ना जो लॉन्ग ड्रेस थे वो सिक्स हंड्रेड और सेवन हंड्रेड में थे। कुछ मुझे पसंद आ रहे थे तो वो शॉर्ट थे, कुछ जो सही थे वो देखिए उनके रेट लिखे थे। इसमें फोर नाइन नाइन का था ये वाला भी, बट ये भी शॉर्ट में ही था जैसा कि है। मुझे चाहिए लॉन्ग, शॉर्ट लेके मैं क्या करूँगी, है ना। तो मैं लॉन्ग ड्रेसेस अपने लिए देख रही थी। मुझे जीन्स तो मिल गई थी और एक ड्रेस मुझे पसंद आ रही थी, बट मुझे समझ में नहीं आ रहा था इसमें बाजू में ना ग्रिप क्यों दी है, इसकी वजह से इसका पूरा लुक ख़राब हो रहा था। और एक ये जो गले में डोरी दे देते हैं ना, ये भी मुझे पसंद नहीं आता है। डोरी फिर भी चलेगी, बट इन्होंने बाजू में ग्रिप दी थी। ये ड्रेस मुझे वरना बहुत सुंदर लग रही थी। और देखो इसमें कुछ भी वो नहीं था, ऑफर नहीं था। ये सेवन नाइन नाइन की थी। इसके साथ की जितनी ड्रेस थी ना सब उतने रुपए की ही थी। उसके बाद मैं आ गई थी चेंजिंग रूम में कुछ ड्रेसेस लेके। सबसे पहले मैंने ये ड्रेस ट्राई करी पिंक कलर की, इतनी सुंदर ड्रेस थी, इसका घेर इतना अच्छा था, आप लोगों को खुद दिख रहा होगा कितना बाउंसी घेर है, बट इसका गला बहुत बेकार था, बहुत ज़्यादा डीप था, हम लोगों के लिए नहीं बना था, तो मुझे इसे मजबूरन छोड़ना पड़ा, वरना ये ड्रेस ना फाइव हंड्रेड या सिक्स हंड्रेड के अंदर बहुत अच्छी थी। उसके बाद मैंने एक ये हुडी लिया था जो ठीक लग रहा था, मुझे अच्छा लग रहा था, इसका कपड़ा काफ़ी सॉफ्ट था। इसको मैंने पिंक पैंट के साथ पहन के दिया। ये पैंट वैसे तो अच्छी थी, बट पता नहीं क्यों इसकी फिटिंग ना सही नहीं बैठ रही थी। मुझे ये खाली हुडी अच्छा लगा, तो मैंने सोचा मैं इसमें एक कलर और देखूंगी। तो फिर मैंने पैंट चेंज करके दूसरा जो मैं एक मरून कलर का ट्राउज़र लाई थी, मैंने कहा मैं इसको ट्राई करके देखती हूँ। ये था फोर नाइन नाइन का, इसको ट्राई करके दिया, ये भी बहुत अच्छा था, ये स्ट्रेचेबल कपड़ा था, काफ़ी सही था, बट कहीं ना कहीं ना कुछ चीज़ इसकी भी खटक रही थी, मतलब कि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं था, बट पैंट से तो काफ़ी सही था।
बट मैंने सोचा था ले लूँगी, फिर भी मैंने इसको नहीं लिया, पता नहीं क्यों नहीं लिया, क्योंकि थोड़ा सा इसकी फ़िटिंग जो है मुझे सही नहीं लग रही थी। बाकी यहाँ पर फुटवेयर भी थे जिसमें ना मुझे शूज़ लेने थे। अच्छा बट यहाँ दिक्कत ये थी कि ऑफ़र तो चल रहा था, लेकिन यहाँ पर क्या था कि साइज़ मिल नहीं रहा था और इन लोगों ने ना हर साइज़ में ना जो है इन्होंने एक ही टैग लगाया था, चाहे वो फोर नंबर हो, फाइव हो, सिक्स हो, सेवन हो, सब में टैग एक ही लगा हुआ था, एक ही साइज़ का। तो वैसे भी कन्फ्यूज़न हो रहा था। तो मुझे ना ये वाले शूज़ पसंद आए थे जो मैंने स्टार्टिंग में देखे, ये थे फोर नाइन नाइन के, नहीं थ्री नाइन नाइन के थे, थाउजेंड के थे। तो ये जॉर्डन की कॉपी लग रही थी मुझे और ये वाले स्लीपर्स भी मुझे काफ़ी अच्छे लग रहे थे, बहुत अच्छे अच्छे फुटवेयर थे यहाँ पर। उसके बाद हम जाते हैं थोड़ा कॉस्मेटिक में, जहाँ थी लिपस्टिक वगैरह और लिप ग्लॉस वगैरह सारी चीज़ें थी। इनमें भी ऑफ़र चला था बट ये मुझे कुछ खास नहीं लगे। ये सब मुझे ऐसा लग रहे थे डस्ट टाइप के, मतलब मतलब डस्टर नहीं होते, टेस्टर, सॉरी टेस्टर टाइप के लग रहे थे मुझे, टेस्टर थे। और यहाँ पे आईलाइनर, आईब्रो पेंसिल, पता नहीं क्या क्या था। और ये था एक हंड्रेड या वन फोर्टी नाइन में थ्री शेड थे, न्यूड शेड इसमें, ये भी मैंने नहीं लिया, मुझे कुछ खास नहीं लगा। उसके बाद मैं अपनी बिलिंग करा के आ गई थी घर। मैंने सिर्फ एक वो ब्लैक वाला हुड लिया था, वो काफ़ी सही था, थ्री हंड्रेड का। मैं यहाँ पे फ्रूट्स लेने आई थी, तो ये एप्पल ना मुझे लेने का बड़ा मन था, बट इनको देख के साफ लग रहा था कि ये ज़्यादा मीठे नहीं होंगे, क्योंकि ये नए नए सीज़न के हैं अभी, तो इतने मीठे नहीं होंगे, खट्टे खट्टे टाइप के होंगे। ये हमारे रामगढ़ के साइड से वाले एप्पल है, वहाँ थोड़ा सा ऐसे एप्पल होते हैं, मीठे भी होते हैं, बट ये थोड़ा खट्टे ही लग रहे थे। तो मैंने यहाँ से ले लिया था गप्पू गोसा, पपीता और साथ में और भी मैंने कुछ लिया था। उसके बाद आम लिए थे मैंने। फिर मैं लेने लग गई थी सब्जियाँ। टमाटर जो है ना अभी भी साठ रुपये किलो हो रहे हैं। आप लोगों के यहाँ क्या रेट हो रहा है मुझे ज़रूर बताना। मैंने लिया था टमाटर, आलू और भिंडी ली थी, शिमला मिर्च लिया था। ये सारी सब्जियाँ लेके मैं घर आ गई थी। और घर आके मेरा बेटा भी जो है ना आ गया था स्कूल से, क्योंकि इसकी छुट्टी हो गई थी, इसीलिए मैं इसके स्कूल आने से पहले ही मतलब घर आके खाना पीना बना के सारी चीज़ें मैंने कर ली थी। उसके बाद मैं उसको वही सब पूछ रही थी, स्कूल का दिन कैसा गया, खाना खाया या नहीं खाया। अच्छा, मुझे ना जूडियो की सेल कुछ ज़्यादा पसंद नहीं आई। अगर आप लोगों को पसंद आती है तो आप लोग जाना, मुझे नहीं लगता है कि ये कोई सेल है। जहाँ सात सौ आठ सौ रुपये की चीज़ें मिल रही है वो कोई सेल नहीं होती है। सेल में दिखाया था कि दो सौ या तीन सौ रुपये में तुम्हें सारी चीज़ें मिल जाएंगी, बट ऐसा कुछ था नहीं। और यहाँ पर मैं रात के खाने की प्रिपरेशन कर रही थी। I think मैंने इसमें दाल बॉईल करी थी या भुट्टा, मुझे अभी अच्छे से याद नहीं है, मतलब मैं कर रही थी इसमें। उसके बाद ना दक्ष का टाइम हो गया था ट्यूशन से वापस आने का, ये लड़का ट्यूशन से भी वापस आ गया था। उसके बाद इसको जाना था खेलने और मुझे करने थे अपने घर के बहुत सारे काम। तो मैंने इसको बोला कि पहले म्यूज़िक की क्लास कर ले, म्यूज़िक वाले सर आए, तो इसने सबसे पहले अपने म्यूज़िक की क्लास कर ली थी।
हमारे को हल्का सा दिख रहा है पूरा ऐसा दिख रहा है इनको वरना आधा दिखता था ना।
हाँ हल्का दिख रहा है, जाओ छाता ला ऊपर से बनाएंगे।
यहाँ पर।
तो देखिए हमारे यहाँ दो रेनबो आए हैं, एक डार्क और एक लाइट उसी के पीछे से। इतना प्यारा नज़ारा, पहाड़ों में रह के यही फ़ायदा है। वहाँ देखो कितना खतरनाक मौसम हुआ है, बहुत ज़्यादा, हम आधे से ज़्यादा भीग चुके हैं।
बत, बताओ कैसा हुआ था?
दक्ष का मुँह देखो कितना तेरा मुँह बहुत गंदा दिख रहा है, नहीं दिखाना मुझे।
मेरे बताओ हुआ बताओ हुआ बताओ कैसा था?
हाँ दक्ष वहीं पे खेला था, यहाँ रेन रेनबो है।
मैं वहाँ खेल रहा था ठीक है? ठीक है?
हाँ
वहाँ पर वहाँ पर क्या हुआ कि वहीं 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 पर बारिश हो रही थी। फिर अब मैं यहाँ पर गया बारिश पीछा करने लग गई मेरा।
हाँ बहुत सुंदर लग रहा है, बहुत ही सुंदर।
वहाँ।
आप सब लोगों ने देखा है कि हमारे यहाँ आए हैं दो दो रेनबो इतने पास से। दक्ष बोला था मैंने इतने पास से ना रेनबो पहली बार देखे, और इस लड़के की हालत देखो, शकल देखो कैसी होगी। मेरी शकल भी ऐसी हो रही है बहुत बुरी सी, क्योंकि मैं एक्सरसाइज कर रही थी, बट हम छत में छाता लेके आ गए थे रेनबो देखने के लिए। आज तो दिन बन गया, सच बता रही हूँ मैं आप लोगों को। उसके बाद यहाँ पर मैंने दक्ष को थोड़े से गप्पू गोसा जो है कट करके दे दिए थे, इसको ये खाना था। और सच बता रही हूँ रेनबो इतने करीब से देखा इतने सालों बाद, वो भी डबल, बहुत ज़्यादा खुशी मिली। इसीलिए मैं कहती हूँ पहाड़ों में रहने का ना यही फ़ायदा है। तो जल्दी मिलेंगे नई और अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए बाय।